हमने उसमार भी कहा था कि असरकार की प्रभावी प्रभी ना होने के कारण आज दरदर की ठोकरे खा रहा है OBC समाज और दलिचात के हमारे 79,000 शिक्षक बर्ती में हुए आरक्षण घोटाले का मामला दिन पर दिन तूल पगड़ता जा रहा है सडक से लेकर विधान सभा तक इस मामले की गूंच सुनाई दे रही है लंबे समय से अभ्यरती निक्ति की मांग कर रहे हैं लेकिन सरकार को इन अभ्यरतियों की पुकार सुनाई नहीं दे रही है लखनो की इको गार्डन में तमाम अब्यरती लंबे समय से एक आस लगा कर बैठे हुए घर परिवार छोड़कर सभी अब्यरती खोले आस्मान की नीचे अपना हक मांग रहे हैं लेकिन उनको उनका हक मिलने के बजाए पुलिस की लाठिया मिल नहीं है अब्यरती उने कई बार शिक्षा मंतरी और मोक्य मंतरी आवास का भी गेराओ किया लेकिन पुलिस की लाठियों के अलावा उन्हें कुछ भी नहीं मिला अब इस मामले को लेकर विधान सबा में सपा विधायक संगराम यादव ने बीजेपी भर जम कर हमला बोला है उन्होंने का कि लंबे समय से अब्यरती प्रदेशन कर रहे हैं लेकिन सरकार इस पर गंभीरता पुर्वक कोई फैसला नहीं ले पा रही है उन्होंने का कि हाई कोट ने भी कहा है कि 79,000 शिक्षक भरती में आरक्षण घोटाला हुआ है दरसर 79,000 शिक्ष्ट बर्ती में आरश्वन में गलबड़ी को लेकर पीडित अभ्यरती नुक्ती की मांग को लेकर लंबे समय से विरोध पोदेशन कर रहा है जिसको लेकर विपक्ष सरकार को लगाता घेरता आ रहा है मामले को लेकर विपक्ष ने विदानसमा में सरकार के सामने जुस्तरा अपने बात रखी और सरकार से अभ्यरतियों को न्याय दिलाने की मांग की है अब देखना यह की सरकार पर इसका कितना असर पड़ता है विदान समा में सभाविदायक संग्राम यादव ने क्या कुछ कहा है आपको सुनाते हैं अपनी कई पेजों में बिस्त्रित रिपोर्ट मानवर प्रस्तुत की और उसने माना की बिसंगतियां हुई हैं और उसके आधार पर हमें 800-100 छात्रों की जॉइनिंग करा देना चाहिए उसके कई बिंदू है मानवर लेकि लाश्ट में आपकिये गए हैं तथा जिनके दौरा गलत फैस्रे लेकर सासन के आधेशों की अवहेलना की गई है का उत्तरदाइच निद करते हुए संबंधित गैर जिम्मेदारों के बिरुद गंभीर कारवाई तथा बंचित लाभार्तियों को नया प्रदान करने की संसुति की जाती है उलेखनी है कि किसी तत्थ के में आयोग को तत्थ संपर्क नहीं किया जाता है तो उस स्कति में 15 250 उत्रिपोर्ट को अंतिम समझा जाएगा तर्था किसी के पच्छ में सुनवाई का अनुमका ना दिक है समस्पच्छों की संभती समझी जाएगी उपरिक तत्थों के आलोग में जहां चाक्या सासन करव यह प्रस्तुत है मानवर देश के समयधानिक आयोग ने माना और उसके अधार पे मानी मुखंती जी ने उत्तप देश के मानी मुखंती जी ने योगी जी ने भी इस बत को माना कि आरच्छों में विसंगतियां हैं और इनके साथ नय होना चाहिए और इसी अधार पे मानव मनवर उस समय के तब कालिन बेसिक सिख्चा मंत्री ने उनके प्रतिनीध मंडल के साथ मिलकर के कहा 79 अजास साहय का भैती वर्चड की प्रक्रिया में बिसंक्रती से प्रभाईत आरिचित बर्क के लगभग 6 अभःतियों की भर्ती की जाएगी तथा इसके अतरिक 17,000 रिक्वदों पर होगी नई भर्ती मनवर हमने जब पिछली बार कहा तो आपने कहा सब जुडिशियल है हाई कोट ने भी इस बात के लिए कहा 79,000 से चक भर्ती में आरच्छन नियमों का पालन नहीं इसको हाई कोट की बेंच में सुनवाई होई और उसने भी माना की बिसंगती है आप डबल बेंच हमने उस बार भी कहा था कि असरकार की प्रभावी परवी ना होने की कारण आज दरदर की ठोकरे खा रहा है OBC समाज और दलिच्छात के हमारे और उसमें भावत हमारी सिच्छक बहने है आज हीको गार्डन में लगातार उनका धरना चला कोई जिम्मेदार भेक्ती नहीं मिला चाहे वो बेसिक सिच्छा मंत्री का आवास हो डिप्टी सियम साब का आवास हो मानी मुक्वंत्री जी से वो सम्मिलने का प्रयास किये और उसमें मानी मुक्वंत्री जी ने उनके प्रतिन मंदल से मुलाकात भी किती और अस्वासन दिया था कि बहुत जल्द आपके साथ नय होगा लेकिन मानुवर आज इतना दिन बीच जाने के बाद पुलिस से वाके भेटते हैं कोई जिम्मेदार अधिकारी वहाँ जा करके उस समस्या के हल के प्रत गंभीर गंभीरता से बिचार नहीं कर पा रहा है जिनके कारण वो दरदर की ठोकरे खा रहे हैं मानी नेता बिरोधी दल अपने पार्टी के जिम्मेदार नेताओं को भी वहाँ भेजने का काम किया आखिर जब आप कहते हैं सबका सास, सबका विकास, सबका प्रयास तो आखिर क्या कारण है कि भारत का पिछड़ा बर्ग आयुक है उत्तर प्रदेश का राज पिछड़ा बर्ग आयुक है खुद मुखंत्री जिने संग्यान लिया हो और चुनाव के वक्त भी कहा हो कि बहुत जल्ब इनको न्यूक्ट कर दिया जाएगा इसके बाद जूद भी और न्यूक्तिया नहीं हो रही है तो कहीं न कहीं हम सब इस बात के लिए भीवस हैं सोचने के लिए मजबूर हैं कि कहीं सरकार की कथनी और करनी में अंतर तो नहीं है